प्रणिपत्य वर्धमानं प्रश्नोत्तररत्नमालिकां वक्ष्ये। नागनरामरवन्द्यं देवं देवाधिपं वीरं। पंच परमेष्टि भगवान की जय। वर्तमान शासन नायक महावीर भगवान की जय। अमोघ वर्ष महामुनिराज की जय। पिछले दिनों से हम लगातार प्रश्नोत्तर रत्न मालिका में भाग ले रहे हैं और जो कक्षाएँ नित्य प्रतिदिन डाली जा रही हैं, उन सभी कक्षाओं के माध्यम से स्वाध्याय का लाभ अर्जित कर रहे हैं। पिछली कक्षा में हमने अध्ययन किया कि सर्वदा विद्या के अभ्यास में तत्पर रहना चाहिए, क्योंकि वास्तविक में जब तक विद्या का अभ्यास विद्या का अभ्यास नहीं होगा, तब तक हमारे कर्मों का क्षय नहीं होगा। जब जब विद्या जब पूर्ण तरह से हमारे अंदर समाहित हो जाएगी, जब हमारे अंदर पूर्णतः ज्ञान समाहित हो जाएगा और वह जैसे ही प्रस्फुटित होगा तो निश्चित ही कर्मों से दूर होने के लिए हमारा मन कहेगा और हम तदनुसार आचरण करेंगे, तप आदि को करेंगे तो निश्चित ही हम कर्मों से मुक्त होकर के सिद्ध शिला में विराजमान हो जाएंगे। अतः विद्या में सर्वदा हमें अभ्यास करते रहना चाहिए। उसी विद्या के अभ्यास के लिए और आगे बढ़ाते हुए और कुछ प्रश्नों का समाधान आचार्य कर रहे हैं, उन प्रश्नों का समाधान भी हम निरंतर सुनते हैं। आइए तो प्रारंभ करते हैं आज की इस कक्षा को कुछ प्रश्न और समाधान के माध्यम से। काहर्निशमनुचिन्त्या संसारासारता न च प्रमदा का प्रेयसी विधेया करुणा दाक्षिण्यमपि मैत्री। आइए अब हम देख लेते हैं कहाँ कहाँ पर हमें ध्यान देना है उच्चारण में, जिससे कि हमारा उच्चारण एकदम शुद्ध हो जाए। काहर निशमनुचिंत्या, इस प्रकार से आपको पूर्ण बोलना है इसको। संसारासारता, इस प्रकार से बोलना है। और नीचे देखें करुणा दाक्षिण्यमपि मैत्री, करुणा वैसे पद अलग है और दाक्षिण्यम पद अलग है, तो करुणा दाक्षिण्यमपि इस प्रकार से अगर आप बोलते हैं अलग अलग पद करके तो कोई समस्या नहीं है, वास्तविक में ये पद दोनों ही अलग अलग हैं। और अगर मिला करके भी बोलें तो करुणा दाक्षिण्यम इस प्रकार से दोनों ही पद आप बोल सकते हैं। करुणा का अलग अर्थ है, दाक्षिण्य का अलग अर्थ है। जैसा भी आपको प्रतीत, सरलता प्रतीत हो, आप उस प्रकार से शुद्ध उच्चारण हेतु करुणा दाक्षिण्यम भी बोल सकते हैं।
अब देखें हम यहाँ पर जो संधि पद हैं वो हम आपको एक बार अवगत करा देते हैं, जिससे कि हमें अर्थ लगाने में सरलता महसूस हो। का अहर्निशम अनुचिंत्या, यहाँ पर विच्छेद पद होंगे, संधि होगी। का अहर्निशम का अलग पद हो जाएगा, अहर्निशम अलग पद हो जाएगा, अनुचिंत्या अलग पद हो जाएगा, संसारासारता ये अलग पद है, यहाँ पर कोई संधि नहीं। नीचे देखें करुणा दाक्षिण्यमि करुणा दाक्षिण्यमपि मैत्री, जो यह पद है करुणा दाक्षिण्यम यह अलग पद है, अपि अलग पद है। इस प्रकार करुणा दाक्षिण्यमपि पूर्ण पद हो जाएगा। अब हम एक एक पद का आपको अर्थ बताते हैं। का अर्थात कौन, क्या, अहर्निशम, अहर्निशम होता अह, अहन शब्द है, अहन शब्द दिन, अहन शब्द को बोलते हैं हम, अर्थात अहन शब्द पर्यायवाची है दिन का, और निशा, निशा पर्यायवाची है रात्रि का। तो अहर्निशम जब दोनों में ही द्वंद्व समास करेंगे तो समाहार द्वंद्व हो जाएगा, नपुंसक लिंग एक वचन होकर के अहर्निशम, अहर्निशम अर्थात दिन और रात, तो रात अहर, अहन अर्थात दिन और निशा अर्थात रात्रि। तो दिन और रात्रि में का अर्थात क्या, अनुचिंत्या अर्थात चिंतन करना चाहिए। तो उसका उत्तर देते हुए कहते हैं संसारासारता, संसारस्य असारता, संसार की असारता है वह दिन और रात चिंतन करने के योग्य है। और क्या चिंतन करने के योग्य नहीं है, तो आगे कहा न च प्रमादा, और ना कि प्रमादा, प्रमादा अर्थात स्त्री, स्त्री अहर्निशम अनुचिंत्या नास्ति, रात और दिन स्त्री का चिंतन नहीं करना चाहिए। का प्रेयसी, का अर्थात कौन, प्रेयसी अर्थात प्रिया, प्रिया कौन, और विधेय अर्थात बनानी चाहिए, प्रिया किसको बनाना चाहिए, तो कहा करुणा, करुणा को प्रिया बनाओ, दाक्षिण्यम, दाक्षिण्य को प्रिया बनाओ, और अपिच मैत्री, और मैत्री को भी प्रिया बना सकते हैं। मैत्री अर्थात मित्रता का भाव, मित्रता के भाव को भी हम प्रिया बना सकते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर एक एक पद का अर्थ हुआ। अब हम अन्वय पूर्वक अर्थ बताते हैं। कहते हैं अहर्निशम का अनुचिंत्या संसारासारता न च प्रमदा, प्रेयसी का विधेया करुणा दाक्षिण्यम मैत्री अपि, इस प्रकार से इसका अन्वय होगा। अब अन्वय पूर्वक हम आपको अर्थ बताते हैं कि अहर्निशम, अहर का अर्थ हमने बताया था आपको दिन और निशा का अर्थ रात। तो दिन और रात का अनुचिंत्या, किसका अनुचिंतन करते रहना चाहिए? सर्वदा दिन और रात किसके बारे में सोचना चाहिए? तो कहा संसारासारता, संसार की जो असारता है उसका चिंतन करना चाहिए। और जब जब हम संसार की असारता करेंगे तब तक निर्वेद भाव उमड़ेगा, तब जब जब वैराग्य भाव निर्वेद भाव उमड़ेगा, संसार से दूर होने की बात हमारे मन में कौंधेगी। अतः हमें सर्वप्रथम चिंतन करना चाहिए संसार की असारता का, और दिन और रात इसी के बारे में विचार करते रहना चाहिए। चतुर्गति के दुखों के बारे में चिंतन मनन करते रहना चाहिए। बार-बार सोचना चाहिए मैं किस गति में नहीं गया हूँ, कौन सा दुख मैंने नहीं पाया है। अतः रात दिन हमें संसार की असारता का ही चिंतन करना चाहिए। किसका चिंतन नहीं करना चाहिए? तो कहा ना च प्रमदा, और ना अर्थात नहीं, चा अर्थात और, प्रमदा अर्थात स्त्री। तो ना कि प्रमदा, स्त्री का चिंतन हमें दिन रात नहीं करना चाहिए, क्योंकि वास्तविक में जब जब हम प्रिया का चिंतन करेंगे, स्त्री का चिंतन करेंगे, तब तब हमारे साथ कोई ना कोई नई कहानी घटित होगी और कोई ना कोई नए संसार की एक नई कथा हमारी प्रारंभ हो जाएगी। अतः हमें स्त्री का चिंतन नहीं करना चाहिए सर्वदा। प्रेयसी का विधेया, तो कहा प्रेयसी किसको बनाना चाहिए? प्रेयसी अर्थात प्रिया, का अर्थात कौन, विधेया अर्थात होनी चाहिए, बनानी चाहिए। तो कहा प्रेमिका किसे बनाना चाहिए? तो वह करुणा दाक्षिण्यम मैत्री अपि, करुणा अर्थात करुणा को, दाक्षिण्यम अर्थात दक्षिणा, दाक्षिण्य को अर्थात कुशलता को, प्रवीणता को, और मैत्री अर्थात मित्रता के भाव को हमें प्रिया बनाना चाहिए, प्रेमिका बनाना चाहिए। यूँ तो ढेरों लाखों हजारों प्रेमिकाएं बनाते रहते हैं, परंतु जिस दिन करुणा और दाक्षिण्य अर्थात प्रवीणता को, कुशलता को और मैत्री, मैत्री भाव को जिस दिन हम अपनी प्रिया बना लेंगे, प्रेमिका बना लेंगे, वास्तविक में हमारे इस जीवन का उद्धार हो जाएगा। अतः हमें आज विचार करना है कि अहर्निशम दिन और रात हमें एक चिंतन छोड़ना है, और वह चिंतन है प्रमादा अर्थात स्त्री का। स्त्री का जो भी आज तक हम चिंतन कर रहे हैं, बस उसके बारे में से ध्यान हटाना है, उसके बारे में सोचना नहीं है। जो स्त्री है उसको पुरुष के बारे में, जो पुरुष है उसको स्त्री के बारे में चिंतन करना छोड़ना है। तो कहाँ लगाएं? तो बता दिया कि संसार असारता, संसार की असारता पर चिंतन करें।
नित्य प्रतिदिन सोचें, चतुर्गतियों के भ्रमण के रूप में सोचें। हम सोचें हम कितने बार भटक चुके हैं, संसार के कौन सा ऐसा कोना है जहाँ पर हमारा जन्म नहीं हुआ, कौन से वह पुद्गल के अणु हैं जिनको हमने नहीं भोगा है। सब कुछ तो भोग लिया, सब कुछ तो कर लिया, अब बचा क्या है। इस प्रकार का चिंतन हम संसार की असारता के संदर्भ में करें और स्त्री का चिंतन सर्वदा छोड़ें। और कहा प्रेयसी का विधेया, प्रेयसी किसको बनाएं, तो बस एक ही उत्तर दे दिया, करुणा को। अपने अंदर करुणा भाव जागृत करें, दूसरों के प्रति जो गरीब हैं, दुखी हैं, जिन जो जिनके लिए कर्म बहुत सता रहे हैं, जिनको कर्म पीछा नहीं छोड़ रहा है जिनका, ऐसे व्यक्तियों के प्रति करुणा का भाव लाएं, ऐसे उनके प्रति दया का भाव लाएं और दाक्षिण्यम अर्थात कुशलता लाएं। कुशलता किसमें लाएं? हमारे समता भाव में कुशलता लाएं। अर्थात जब सुख हो तब भी हम समान परिणाम हमारे हों, दुख हो तब भी हमारे समान परिणाम हों, सुख दुख में हम एक जैसे बने रहें, ऐसी उस समता परिणाम कुशलता जो है उसको हम अपनी प्रेयसी बनाएं। और तीसरी वही प्रेयसी किसे बनाएं, तो कहा मैत्री। मैत्री भाव को भी हम अपनी प्रेयसी बना सकते हैं। अर्थात सभी प्राणियों के प्रति, सभी संसार में जितने जीव स्थित हैं उन सभी के प्रति मैं अपना मैत्री का भाव रखूँगा। बस इससे बड़ी कोई प्रेयसी इस जीवन में है नहीं है। अतः तीन प्रकार की प्रेयसी बता दी उन्होंने, करुणा, कुशलता और मैत्री, ये तीन प्रकार की प्रेयसी है। और रात दिन चिंतन करना है तो संसार की असारता का चिंतन करें, ना कि स्त्री का चिंतन करें। इस प्रकार से दोनों ही प्रश्न का बहुत अच्छी तरह से समाधान किया है और दोनों ही प्रश्नों के साथ प्रमदा स्त्री का चिंतन नहीं करना चाहिए, इस एक प्रकार की है सीख भी हमें इस माध्यम से, इस पद्य के माध्यम से अमुक नंदी अमोघ वर्ष जी ने हमें इसमें प्रदान की है कि रात दिन हमें चिंतन नहीं करना है संसार असारता का, अर्थात रात दिन संसार असारता का चिंतन करते हुए प्रमदा का चिंतन हमें नहीं करना है। प्रेयसी हमें तीन को ही बनाना है, करुणा, कुशलता और मैत्री भाव को। इस प्रकार से तीनों दोनों प्रश्नों का समाधान बहुत ही उत्तम रीति से किया गया है। अब हमारा कर्तव्य है कि किसको हमें मैत्री, किसको हमें प्रेयसी बनाना है और किसको हमें त्यागना है। अतः इस संदर्भ में बहुत अच्छी तरह से विचार करते हुए हमें आचार्य की बात को मान करके और अपने जीवन में संसार की असारता का चिंतन करना है और तीनों को हमें अपनी प्रेयसी बनाते हुए अपने जीवन को सुसज्जित करना है। चलिए अब हम दूसरे पद्य के बारे में विचार करते हैं, सर्वप्रथम उच्चारण के साथ। कंठगतैरप्यशुभिः कस्यात्मानो समर्प्यते जातु मूर्खस्य विषादस्य च गर्वस्य तथा कृतघ्नस्य।
कहा, इस प्रकार से आचार्य ने इस उक्त जो पद्य है उसमें बहुत अच्छी भावनाएं भाई हैं। आपको यह उच्चारण बताया गया। इस उच्चारण में देख लें, कहीं पर जो स्खलन हो सकता है वहाँ पर हम कठिन पदों को एक बार देख लें। कंठगतैरप्यसुभिः, कंठगतैरप्यसुभिः इस प्रकार से बोलना है। समर्प्यते, समर्प्यते यकार बोलना है, नहीं तो समर्पते बोल देते हैं कोई कोई, तो समर्प्यते इस प्रकार से बोलना है। और कृतघ्नस्य, नीचे जो दिया है कृतघ्नस्य, इस प्रकार से अगर बोलते हैं तो आपका उच्चारण एकदम शुद्ध हो जाएगा। चलिए अब हम देखते हैं कहीं पर संधि पद होते हैं तो उनको बता देते हैं और उसके बाद हम अर्थ और अन्वयार्थ पूर्वक आगे बढ़ेंगे। कंठगत ही यहाँ पर संधि हो जाएगी, विसर्ग संधि, कंठगत ही, और फिर अपि, फिर निकलेगा अशुभि ही। इस प्रकार से इस पूर्ण पद में तीन संधियां हो जाएंगी, कंठगत ही, अपि और अशुभि ही। आगे पद में देखें कस्यात्मा, तो कस्य आत्मा बराबर बन जाएगा कस्यात्मा। इस प्रकार से दो संधि ऊपर थी जिनको हमने आपको बता दिया। अब हम एक एक अर्थ आपको बता रहे हैं। कंठगत ही अर्थात कंठों तक, कंठ तक गत ही प्राप्त होने पर, कंठ तक आ जाएं, कंठ तक आ जाएं, इसका मतलब क्या हुआ? हम कहते हैं ना कि कंठ तक आ गया, इसका मतलब है कि बस अब जाने वाला है। जो वाक्य हमारे कंठ तक आ जाता है वो वाक्य हमारा बस निकलने ही वाला होता है। तो ऐसे ही कहा जब प्राण हमारे कंठगत ही, कंठ तक आ जाएं, और इसी में दे दिया अपि अर्थात भी, अशुभि अर्थात प्राणों के द्वारा, प्राणों के कंठ तक आ जाने पर अर्थात प्राणों के अत्यंत निकट हो जाने पर, बस अब प्राण समाप्त होने वाले हैं, ऐसी स्थिति आ जाने पर भी, अपि भी, कस्य अर्थात किसको, आत्मा अर्थात यह आत्मा, यह जीव, नो नो का अर्थ यहाँ पर नहीं लेना है। समर्प्यते अर्थात समर्पित की जाती है, जातु अर्थात कभी, मूर्खस्य अर्थात मूर्ख को, विषादस्य अर्थात विषादम अस्ति यस्य, विषाद जिसके पास है, विषाद से जो युक्त है, और गर्वस्य अर्थात गर्व से जो युक्त है, अभिमान से जो युक्त है, घमंडी जो है, ऐसे उसको, और कृतघ्नस्य अर्थात कृतघ्न है जो, ऐसे उसको यह आत्मा कभी भी समर्पित नहीं करनी चाहिए। कृतघ्न अर्थात जो हमारे उपकार को भूल जाए, किसी ने हमारे ऊपर उपकार किया और बस हम उसको भूल गए तो हम कृतघ्नि कहलाएंगे। अर्थात जैसे हम पढ़ते हैं ना मेरी भावना में, हो नहीं कृतघ्न कभी मैं, द्रोह न मेरे ओर आवे।
और गुणक इसी प्रकार हम ऊपर भी पढ़ते हैं कि गुणक ग्रहण का भाव रहे नित दृष्टि न दोषों पर जावे। हो नहीं कृतघ्न, जिसने मेरे ऊपर उपकार किया है भगवान, कभी मैं उसके उपकार को नहीं भूलूं। कितनी भी बड़ी विपत्ति आ जाए मेरे पर, कितना भी कुछ मेरे साथ हो जाए, परंतु किसी ने मेरे साथ अगर थोड़ा भी उपकार किया है तो उसके प्रति हे भगवान, हे जिनेंद्र देव, मेरे जन्म जन्मांतरों में कभी भी उसके प्रति कृतघ्न के भाव न आए। इस प्रकार से कृतघ्न अर्थात उपकार को, किए हुए उपकार को भूल जाना ही कृतघ्न कहला, कृतघ्नि कहलाता है। अतः कृतघ्न को कभी भी आत्मा नहीं सौंपना चाहिए। इस प्रकार एक एक पद का अर्थ हमने आपको बोधित कराया। अब हम अन्वयार्थ के माध्यम, अन्वय के माध्यम से आपको बोधन कराएंगे इसका अर्थ। कंठगत ही अशुभि अपि कस्य आत्मा न जातु समर्प्यते। कंठगत ही अशुभि अपि कस्य आत्मा कस्य जातु न समर्प्यते। मूर्खस्य विषादस्य गर्वस्य कृतघ्नस्य च। अथवा हम ऐसे भी लगा सकते हैं मूर्खस्य विषादस्य च और गर्वस्य तथा कृतघ्नस्य। किस, किसी भी प्रकार से हम इसका अन्वय कर सकते हैं। तो अब देखें कंठगत ही अर्थात कंठों तक, कंठ तक प्राप्त हो जाने पर भी, अर्थात मरण का अत्यंत निकट समय आ जाने पर भी, किसके, तो कहा अशुभि ही अपि, कंठ, कंठ तक किसके आ जाने पर, तो कहा अशु, अशु अर्थात प्राण, अशुभि अर्थात प्राण, प्राणों के, प्राणों के कंठ तक आ जाने पर अपि अर्थात भी, अर्थात बस अब कुछ ही देर में प्राण निकल रहे हैं, अर्थात अत्यंत कठिन विपत्ति आ जाए, ऐसा होने पर भी आत्मा, यह जो मेरी आत्मा है, यह जो हमारा जीव स्वरूप है, वह कस्य अर्थात किसके हाथ में, यहाँ पर हमें हाथ में से अथवा किसी भी किसी समर्पित की भावना से, अर्थात हम अपने को पराधीन ना करें। किसके पराधीन ना करें, अर्थात जब हमारे यह हाथ पांव इत्यादि सब चलना बंद हो जाते हैं तब हमें किसी सहारे की ज़रूरत पड़ती है। तो कहा सहारा किसको नहीं, अर्थात सहारा किसे नहीं बनाए, तो जातु अर्थात कभी ना अर्थात नहीं, समर्प्यते अर्थात समर्पित की जाती है। कंठ तक आ जाने पर भी प्राणों के या आत्मा किसके पास तक जातु अर्थात कभी भी न समर्प्यते अर्थात समर्पित नहीं की जाती, किसके हाथ में अपनी बागडोर नहीं दी जाती? तो कहा मूर्खस्य, मूर्ख के, विषादस्य, विषादयुक्तस्य अर्थात विषाद से जो युक्त है, चिंता से जो युक्त है, दुख से जो भरा हुआ है, ऐसे उस प्राणी के हाथ में, और गर्वस्य अर्थात जिसको अपना बहुत अभिमान है, जो घमंडी है, ऐसे उसके, और कृतघ्नस्य अर्थात जो किए हुए उपकार को भूल जाता है, ऐसे इन चार व्यक्तियों के हाथ में अपनी कमान कभी भी नहीं सौंपना चाहिए। अर्थात मर, मरने का निकट भी आ जाए, मरना भले ही हमें श्रेयस्कर होगा, परंतु कभी भी मूर्ख के हाथ में और जो चिंता और दुख से युक्त होगा, जो घमंडी होगा और जो कृतघ्नि होगा, ऐसे जीव के हाथ में अपने आप को सौंपना खतरे से खाली नहीं होगा। अगर हम मूर्ख के हाथ में अपने आप को सौंप देंगे तो सोचें हमारा समाधि मरण क्या हो पाएगा। हमारे भाव मरण के समय में अत्यंत अच्छे होना चाहिए, हम यह सुनते आए हैं, देखते आए हैं, परंतु उस समय मूर्ख के हाथ में अगर सौंप देंगे तो निश्चित ही हमारे परिणाम अच्छे नहीं हो पाएंगे। विषादस्य, और अगर हमने कहीं चिंता और दुख से युक्त कोई मनुष्य के हाथ में सौंप दिया तो वो तो पहले ही से ही दुखी है, अब हमें और दुखी कर देगा, हमारा मरण अत्यंत खराब कर देगा। अतः ऐसे व्यक्ति के हाथ में कभी भी हमें अपना मरण काल समर्पित नहीं करना चाहिए। इसीलिए कहा कि जब जैसे ही मरण काल हमारा निकट आए तो हमें समाधि मरण के लिए मुनि महाराज के पास चले जाना चाहिए। उन मुनि महाराज के माध्यम से या फिर अच्छा कोई युवक हो, अच्छा कोई साधर्मी भाई बंधु हो, तो उससे हमारे लिए समाधि मरण के हेतु प्रार्थना करनी चाहिए। और गर्वस्य अर्थात जो अभिमानी व्यक्ति है, जो घमंडी व्यक्ति है, अगर उसके हाथ में भी अगर हम अपने आप को समर्पित कर देते हैं मरण के समय पर, तो निश्चित ही वह हमारे को अपने अनुसार चलाएगा, आगम के अनुसार नहीं चलाएगा। अतः ऐसे व्यक्ति के हाथ में भी अपनी कमान को नहीं सौंपना चाहिए। और कहा कृतघ्नस्य, जो स्वयं उपकार को भूल जाता है, जो स्वयं अपने ही गुरु का उपकार भूल गया, जिस पर उपकार किए ऐसे दूसरे लोगों का उपकार भूल गया, वो हमारा क्या भला कर पाएगा। अतः ऐसे लोगों के हाथ में हमें अपनी कमान नहीं सौंपना चाहिए, चाहे भले ही हमारे कंठ, हमारे प्राण पखेरु हो उड़ने वाले हों, हमारे प्राण बिल्कुल अत्यंत निकट हो और अभी बिल्कुल जाने वाले हों पाँच मिनट पहले, अगर वो हमारी जान भी बचा सकते हैं तो ऐसे व्यक्तियों के पास जाना स्वीकार नहीं करना चाहिए। इस प्रकार की भावना इस पद्य के माध्यम से बताई गई। इन दोनों पद्यों में हमने ऊपर दो प्रश्न और नीचे एक प्रश्न, इस प्रकार से तीन प्रश्नों का समाधान आज हमने पढ़ा। हम यह प्रार्थना करेंगे ईश्वर से, जिनेंद्र भगवान से प्रार्थना करेंगे, हे भगवान ऐसी ही सद्बुद्धि जैसी कि अमोघ वर्ष महामुनिराज ने यह सद्बुद्धि हमें प्रदान की है, इसके माध्यम से वह वास्तविक सद्बुद्धि मेरे अंदर आए और मैं भी उन्हीं के समान आचरण करते हुए दिगंबर मुनि मुद्रा को धारण करते हुए शीघ्र ही मोक्ष रूपी लक्ष्मी का वर्ण करूं। ऐसी भावना के साथ आज की कक्षा को यहीं विराम देते हैं। पुनः अगली कक्षा में समागम होगा। तब तक के लिए जय जिनेंद्र बंधुओं।